सभी विद्यार्थियों का हमारे इस चैनल पर हार्दिक स्वागत, अभिनंदन। आज मैं आपके लिए लेके आया हूँ बाल विकास एवं शिक्षाशास्त्र बाल मनोविज्ञान का एक महत्वपूर्ण टॉपिक, अधिगम के सिद्धांत। अधिगम का अधिगम के जो सिद्धांत वाला जो टॉपिक है ये बहुत महत्वपूर्ण टॉपिक है। इसमें एक इससे पहले एक अधिगम क्या है, उसको प्रभावित करने वाले कारक, इस तरह का एक वीडियो इस पर पहले बन चुका है। ये सेकंड वीडियो है, सेकंड पार्ट है। ये REET लेवल वन और टू दोनों के लिए महत्वपूर्ण है, लेकिन ये सभी एग्ज़ाम्स के लिए महत्वपूर्ण साबित होगा। इसमें दो टॉपिक आज पढ़ने जा रहे हैं, थार्नडाइक का प्रयत्न एवं भूल सिद्धांत। प्रयत्न एवं भूल सिद्धांत किसका? थार्नडाइक का। क्रिया प्रसूत अनुबंधन का सिद्धांत by Skinner, B F Skinner. तो ये दो अधिगम के सिद्धांत अपन पढ़ने जा रहे हैं। हमारे इस वीडियो को अंत तक देखिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब करना नहीं भूलें और अच्छा लगे तो कमेंट ज़रूर कीजिएगा। थार्नडाइक का प्रयत्न एवं भूल का सिद्धांत, प्रयत्न एवं भूल का सिद्धांत बाय थार्नडाइक। बहुत बार ये सिंपल सा क्वेश्चन भी आ जाता है कि प्रयत्न एवं भूल का सिद्धांत किसने दिया था, तो थार्नडाइक ने दिया था। इसमें इन्होंने बताया है कि उत्तेजना, किसी भी चीज़ को पाने के लिए जो उत्तेजना होती है और उसकी प्रतिक्रिया में जो संबंध होता है उसी को सीखना बताया है थार्नडाइक ने। उत्तेजना और उसकी जो प्रतिक्रिया है उसी के बीच में एक कोरिलेशन होता है, संबंध होता है, उसी को सीखना बताया है थार्नडाइक महोदय ने। सीखना सही प्रतिक्रिया का चयन करना, सही प्रतिक्रिया का चयन करना और उसे उत्तेजना से संबंध करने के फलस्वरूप प्राप्त होता है। सीखना सही प्रतिक्रिया करेगा, सही प्रतिक्रिया का चयन करेगा और उत्तेजना के बीच में और उसे उत्तेजना से संबंध करने का जो रिजल्ट आएगा वही सीखना होता है। यह एक यांत्रिक प्रक्रिया है, एक मैकेनिकल प्रोसेस है यह, क्योंकि सही प्रतिक्रिया में धीरे धीरे कई प्रयत्न करने पड़ते हैं और भूल भी होती है, उसके बाद ही किसी चीज़ को सीखा जाता है। ऐसा थार्नडाइक महोदय ने बताया कि प्रयत्न करने पड़ेंगे, बार बार प्रयत्न करेगा, प्रयत्न और भूल से ही बालक सीखेगा। तो इन्होंने एक प्रयोग किया, एक्सपेरिमेंट किया। तो इसका बहुत बार ऐसा भी प्रश्न पूछ लिया जाता है कि थार्नडाइक महोदय ने प्रयत्न एवं भूल के सिद्धांत में किस पर प्रयोग किया, तो इसने भूखी बिल्ली पर प्रयोग किया। थार्नडाइक ने अपना प्रयोग एक भूखी बिल्ली पर किया तथा इसे तथा एक उद्दीपक के रूप में उसका उसको उत्तेजना पैदा करने के लिए क्या लटका दिया, एक मछली।
मछली का प्रयोग किया, उत्तेजक के रूप में मछली का प्रयोग किया। उन्होंने बिल्ली को एक पिंजरे में बंद कर दिया, बिल्ली को, भूखी बिल्ली को पिंजरे के अंदर बंद कर दिया और बाहर की तरफ एक मछली को लटका दिया। मछली को लटका दिया, उसको भूख लग रही है, हैं, वो मछली को देख रही है, तो बिल्ली क्या करेगी, उसे पाने के लिए विभिन्न प्रकार के उछल कूद करने लगेगी, उसे पाने की इच्छा हो जाएगी। तो इसमें क्या है, थार्नडाइक महोदय ने इसके रिजल्ट के रूप में तीन मुख्य नियम इसके बताए। पहला, तत्परता का नियम, लॉ ऑफ रेडीनेस, तत्परता। जब बालक रेडी होगा, अपने आप को शारीरिक और मानसिक रूप से पढ़ने के लिए तैयार होगा, तत्पर होगा, तभी वो सीख पाएगा, तभी वो अधिगम कर पाएगा। तो तत्परता का नियम, जब अधिगम करता सीखने के लिए तैयार हो, ये शारीरिक और मानसिक दोनों तरफ से जब अधिगम करता तैयार होगा तो वो सीख पाएगा। ये है तत्परता का नियम। अभ्यास का नियम, तत्परता के बाद अभ्यास का नियम आता है, लॉ ऑफ प्रैक्टिस। अधिगम अभ्यास द्वारा ही अच्छा होता है। पहला, पहला जो नियम बताया था तत्परता का नियम, यानी कि बालक रेडी होगा, तैयार होगा पढ़ने के लिए, तो तत्परता का नियम। फिर क्या करेगा, बालक अभ्यास करेगा। थार्नडाइक महोदय ने बताया कि अधिगम अभ्यास द्वारा अच्छा होता है, प्रैक्टिस से अच्छा होता है, बार बार प्रैक्टिस करेगा, अभ्यास व्यक्ति को कुशल बना देता है, ये अभ्यास का नियम। तीसरा प्रभाव का नियम, law of effectiveness, law of effect या सेटिस्फेक्शन, संतोष का नियम भी इसको कहते हैं। ये नियम सीखने की प्रक्रिया में पुरस्कार व दंड के महत्व को प्रकाश में लाता है। यानी कि बालक को यदि अच्छे कार्य के लिए पुरस्कार दिया जाएगा तो बालक का उत्साह बढ़ेगा और वो और अधिगम कर सकेगा, सकारात्मक उसको पुनर्बलन मिलेगा पुरस्कार से। यदि उस बालक को दंड दिया जाएगा तो बालक हतोत्साहित होगा और उसके माइंड में नेगेटिविटी पैदा होगी। तो ये क्या है, प्रभाव का नियम पुरस्कार और दंड के महत्व को प्रकाश में लाता है। पांच गौण नियम बताए हैं, बहुप्रतिक्रिया का नियम, मनोवृत्ति का नियम, आंशिक क्रिया का नियम, आत्मीकरण का नियम, साहचर्य परिवर्तन का नियम। ये पांच गौण नियम भी थार्नडाइक महोदय ने बताए। दूसरा आता है बी एफ स्किनर का क्रिया प्रसूत अनुबंधन सिद्धांत। क्रिया प्रसूत अनुबंधन सिद्धांत।
ये सिद्धांत थार्नडाइक के चयन और संयोजन सिद्धांत पर आधारित है। ऐसा माना जाता है कि ये थार्नडाइक से संबंधित है, उसकी सिद्धांत पर ही आधारित है। प्रतिपादक इसके रहे हैं बी एफ स्किनर। इस सिद्धांत में व्यवहार अनुक्रिया को अनुबंध किया गया है। व्यवहार का अनु अनुबंध होता है किससे? अनुक्रिया से। व्यवहार या अनुक्रिया को अनुबंधित किया गया है। व्यवहार को या अनुक्रिया को अनुबंधन किया गया है, यानी कि किसी चीज़ की यदि हमें प्राप्ति होती है तो हमारा उससे अनुबंध हो जाता है और हमें लगता है कि हाँ, यदि बालक को पता चले कि ये बटन है, इसको दबाने से लाइट जलेगी, तो वो बालक क्या करेगा, उस बटन को एक बार फिर दबाएगा, यानी कि उसका उससे अनुबंध हो गया, व्यवहार अनुक्रिया हो गई और उससे उसका अनुबंध स्थापित हो गया और बालक ज़्यादा जल्दी सीखने लग जाता है। इसमें व्यवहार कार्यात्मक होता है, कार्य पर डिपेंड है। प्राणी का व्यवहार स्वैच्छिक होता है, ऐसा बी एफ स्किनर महोदय ने बताया। अनुक्रिया का व्यवहार, अनुक्रिया या व्यवहार पुरस्कार या दंड प्राप्ति का साधन बनती है। यदि कोई भी बालक या कोई भी प्राणी अनुक्रिया करेगा तो वो क्या करेगा, या तो उसे पुरस्कार मिलेगा या दंड मिलेगा। यदि किसी बालक को पुरस्कार मिला तो उसको सकारात्मक उत्तेजना मिलेगी, सकारात्मक ऊर्जा मिलेगी और वो अधिक सीख सकेगा। यदि किसी बालक को उसमें दंड मिला तो उस कार्य को नहीं करेगा। यानी कि यह अनुक्रिया व्यवहार पुरस्कार और दंड प्राप्ति का साधन बनती है। अब इसका अपन प्रयोग करते हैं। स्किनर महोदय ने किस प्रकार से प्रयोग किया। स्किनर ने अपने सिद्धांत को प्रतिपादित करने के लिए चूहों और कबूतरों पर प्रयोग किए। बी एफ स्किनर ने अपने सिद्धांत को प्रतिपादित करने के लिए चूहे और कबूतरों पर प्रयोग किए। उसने एक बॉक्स बनाया, इस तरह से छोटा सा बॉक्स बनाया। उस बॉक्स को उसने स्किनर बॉक्स कहा। स्किनर बॉक्स में एक भूखे चूहे को रखा, एक स्किनर बॉक्स बनाया चूहेदानी के जैसा ही, और उसमें क्या किया, एक भूखे चूहे को रखा और बॉक्स में एक लीवर था, एक ऐसा लीवर था जिसका संबंध एक प्याली से था। एक लीवर लटका दिया, लीवर रखा उसमें जिसका कांटेक्ट प्याली से था। चूहा जब बॉक्स के मार्ग से गुजरता इधर उधर, जब उसको भूख लग रही इधर उधर घूमेगा तो क्या होगा, चूहे के पैर से दबाव पड़ेगा और दबाव पड़ने से खट की आवाज के साथ खट की आवाज आएगी और लीवर दबेगा, लीवर दबते ही प्याली में खाने का टुकड़ा आ जाएगा। ऐसा उसको एक बार किया तो खट की आवाज सुनकर चूहा आगे बढ़ता है, उसे प्याली में खाना मिल जाता है।
खाने के टुकड़े ने चूहे के लिए पुनर्बलन का काम किया। जैसे ही चूहा उस लीवर, उस स्किनर बॉक्स में से इधर उधर घूम रहा था, अचानक उसका पैर पड़ता है, पैर पड़ते ही खटकी आवाज़ आती है, लीवर दबता है और खाना उस प्याले में आ जाता है। उससे क्या होता है, खाने के टुकड़े ने उस चूहे के लिए पुनर्बलन का काम किया, उसको बल मिला कि इसको दबाने से ऐसा क्या किया मैंने कि मुझे खाना मिल गया। तो इससे पुनर्बलन मिला, जिससे लीवर को दबाने की क्रिया को बल मिला और वो बार बार उस लीवर की क्रिया को दबाता है, लीवर को दबाता है और उसको खाना मिल जाता है। इस प्रकार बी एफ स्किनर महोदय ने यह सिद्धांत प्रतिपादित किया और ये बताया कि पुनर्बलन अनुक्रिया के बाद दिया जाता है। पुनर्बलन जो होता है ना, वो कोई भी कार्य करता है, अनुक्रिया करता है, उसके बाद उसको पुनर्बलन मिलता है। इसी के साथ ये दो अपने सिद्धांत समाप्त होते हैं और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जिसमें और सिद्धांतों के साथ मिलेंगे। हमारे इस चैनल को आप लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करना नहीं भूलें। अच्छा लगे तो कमेंट ज़रूर करें। बहुत बहुत धन्यवाद।